गाइज, कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल में जो photo video है वो डिलीट हो जाती है। कैसे? जब हम मोबाइल को रीसेट करते हैं या मोबाइल रीसेट हो जाता है तो उसके बाद में photo video डिलीट हो जाती है। तो उन photo वीडियोज़ को वापस से कैसे मोबाइल की गैलरी में ला सकते हैं, कैसे रिकवर कर सकते हैं Delete photo video को, तो वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, एंड तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा, अदरवाइज़ आपको समझ में नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, तो आपको क्या करना होता है, सबसे पहले तो आपको सेटिंग्स का जो ऐप होता है उसमें जाना होता है इस तरीके से। अब दोस्तों आपको यहाँ पे वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में रीसेट लिख देना है, या फिर आप आपकी कोई प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, technical monu यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अब दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे आप देखेंगे आपको यहाँ पे सिस्टम सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको यहाँ पे सिस्टम सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक किया, अब आपको नीचे वापस से इसको स्क्रॉल करना है। अब आप नीचे देखेंगे तो आपको बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन दिखेगा, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक किया, अब यहाँ पे आप देखिए आपको यहाँ पे इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पे ऊपर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है बैकअप एंड माइग्रेट। ठीक है गाइस, इसके अलावा आप नीचे देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है बैकअप माई डेटा और नीचे बैकअप अकाउंट, ये ऑप्शन देखेंगे तो यहाँ पे ऊपर बैकअप एंड माइग्रेट ये लिखा हुआ है। यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे लोकल बैकअप लिखा हुआ है, तो आप यहाँ पे लोकल स्टोरेज डिवाइस में आप इसको यहाँ पे बैकअप कर सकते हैं। लोकल बैकअप यहाँ पे आप नीचे देखेंगे लोकल बैकअप पे क्लिक करते हैं तो नीचे स्टेटमेंट ऑफ यूज ये आप यहाँ पे देखते हैं, तो नीचे आपको कुछ नहीं करना होता है, यहाँ पे आप लोकल बैकअप यहाँ पे कर सकते हैं। अब यहाँ पे लिखा हुआ है बैकअप माई डेटा, इस पर आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है ऑटोमेटिक रीस्टोर, तो इसको ऑन कर देना है, यानी कि यहाँ पे आप देखेंगे ये सारे के सारे ऑन है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो जो भी है दोस्तों वो सारे के सारे यहाँ पे बैकअप अकाउंट आप देख सकते हैं। बैकअप अकाउंट पे आप यहाँ पे क्लिक करके यहाँ से बैकअप अकाउंट आप चूज कर सकते हैं। ठीक है गाइज, यहाँ पे चूज किया। अब आपको यहाँ पे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती है। यदि आपको फ़ोन को रीसेट करना है तो नीचे रीसेट फ़ोन का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आप क्लिक कीजिए और यहाँ से आप सारा आ, आ, सब कुछ यहाँ पे रीसेट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं reset all setting, erase all data, तो नीचे इरेज ऑल डेटा पे क्लिक करके आप फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं। ठीक है गाइज, अब यहाँ पे आपने ये देख लिया है, यहाँ पे आपको सब कुछ पता लग गया है दोस्तों किस तरीके से यहाँ पे बैकअप होता है और किस तरीके से यहाँ पे रीसेट होता है। यहाँ पे नीचे आपको डेवलपर ऑप्शंस भी यहाँ पे मिल जाता है। बैकअप एंड रीसेट आपने देख ही लिया, यहाँ पे सब ऑन कर देना है, backup my data and automatic restore ये। इसके बाद में आपके मोबाइल को रीसेट करने के बाद में जो photo video होती है दोस्तों, वो सारी के सारी photo video आपके मोबाइल में वापस से रिकवर हो जाती है। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल की गैलरी में पूरी फ़ोटो जो भी डॉक्यूमेंट्स है आपके मोबाइल में वो सारे के सारे वापस से रिस्टोर हो जाते हैं, रिकवर हो जाते हैं यहाँ पे फ़ोन को रीसेट करने के बाद में भी। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।